हे गाइस, अगर सर्दियों में आपको भी बड़ी दिक्कत आती है कि रोज़ सुबह सुबह क्या बनाया जाए ऐसा जो झटपट बन जाए और टेस्टी भी हो, तो आप आलू की ये वाली रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सिर्फ उबले हुए आलू लेने हैं और आलूओं को ना, जो नए वाले आलू होते हैं, अगर वो उबले उबालने के बाद छिलका ना निकले तो आप चाकू से ना इस तरीके से उसको स्क्रैच कीजिए, छिलका ना इजीली से निकल जाएगा और उंगलियों में चिपकेगा भी नहीं। ये है आपके जो सर्दियों वाले आलू होते हैं ना, उनको छीलने की ट्रिक। चाकू से इसको पील कीजिए। अब क्या करना है कि मैंने तो यहाँ पे तीन आलू लिए हैं उबले हुए, उनको आपको हाथों से अच्छे से ऐसे मसलना है, यानी यहाँ पे ग्रेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा मशी हो जाएगा। तो हाथों से इस तरीके से उंगलियों से मुट्ठी जैसी बनाइए और इसको ऐसे क्रश कर दीजिए। तो तीन आलू में भी आपका सफिशिएंट अमाउंट का जो है चोखा वो बन जाएगा। इसमें दो छोटे प्याज हमने डाल दिए बारीक चॉप करके, दो छोटे छोटे टमाटर हमने चॉप करके डाल दिए। टमाटर या प्याज अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग आप थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको पसंद हो। और दो तीन हरी मिर्च डाल दीजिए और ढेर सारा डाल दीजिए फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। इससे बहुत ज़्यादा मसाले नहीं पड़ते, सिर्फ नमक डालेंगे हम। तो थोड़ा सा हमने डाला है सफ़ेद नमक और एक चौथाई छोटी चम्मच डाला है हमने यहाँ पे काला नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा कलर के लिए, और एक नींबू का हम रस इसके अंदर डालेंगे खूब अच्छे से निचोड़ के। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो यहाँ पे आप जो अमचूर पाउडर होता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि सारी चीज़ें हमने मिक्स कर दी और अब इन्हें हम स्पून से अच्छे से और मिक्स कर देंगे और कोई भी एडिशनल मसाला आपको इसके अंदर डालने की ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए कितना बढ़िया इसका कलर गाइस बन के रेडी हुआ है और जितना ये बढ़िया बन के रेडी हुआ है ना, उतना ही इसका टेस्ट भी बहुत बढ़िया होगा। और अब इसके अंदर डालेंगे हम इसका एक जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है सरसों का तेल। तो एक छोटी चम्मच हमने जो सरसों का तेल है कच्चा वो डाल दिया है। इसका जो खासियत है वो इस तेल से ही आती है, यहाँ पे कच्चे तेल का यूज़ होता है। अगर आपको तेल नहीं पसंद है, उसकी स्मेल नहीं पसंद है, तो आप यहाँ पे घी भी यूज़ कर सकते हैं या फिर तेल को हल्का सा गर्म करके भी आप इसको ठंडा कर दीजिए, फिर डाल दीजिए। अब इसको जब सर्व करेंगे ना तो एक बोल में निकाल लीजिए, ऊपर से डालिए काफ़ी सारा जो कटा हुआ प्याज है वो थोड़ा सा डाल दीजिए, फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया, और ये आपका यम्मी सा जो आलू का चोखा है ना गाइस बनके रेडी है। आप इस तरीके से आलू का चोखा बनाना ट्राई करेंगे अगर एक बार ना, तो आलू की सब्ज़ी खाना भूल जाएंगे। तो इसको आप सर्व कर सकते हैं रोटी, पराठा, पूड़ी किसी के साथ भी। मैं यहाँ पे इसे पराठों के साथ सर्व कर रही हूँ और आप देख सकते हैं कितना कलरफुल हमारा जो चोखा है गाइस बन के रेडी हो गया है। तो चलिए अब इसको टेस्ट कर लेते हैं फटाफट से। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। तो होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you for watching.